आप सभी का यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आइए आज हम सभी लोग कुछ स्पेशल टॉपिक्स का स्टडी करेंगे। जैसे इसमें जितने भी फादर्स हैं, इम्पोर्टेंट फादर्स, उनके बारे में आज हम जानते हैं, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा कर किया जाता है, वे अक्सर पूछते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। आज हम सभी लोग सभी के फादर्स के बारे में जानेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें father of eugenics Francis Galton है। Father of ethology Konrad Lorenz है। Father of antibiotics Alexander Fleming है। Father of tissue culture Haberlandt हैं। Father of blood circulation William Harvey. Father of blood group Landsteiner हैं। बर्डमैन ऑफ इंडिया, जिस जिनको इंडिया का बर्डमैन कहा जाता है, डॉक्टर सलीम अली। डॉक्टर सलीम अली ने बर्ड्स के बारे में काफ़ी अध्ययन किया था, इस कारण इनको बर्डमैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। पूरे वर्ल्ड में लगभग 1200 प्रजातियां बर्ड्स की हैं, जिसमें से 900 प्रजातियां हमारे इंडिया में पाई जाती हैं, जिसका पूरा अध्ययन डॉक्टर सलीम अली ने किया था। Father of genetics Gregor John Mendel. Father of modern genetics William Bateson. Father of human genetics या उसी कहते हैं बायोकेमिकल जेनेटिक्स, इसके फादर हैं आर्चीबोल्ड गैरोड। फिर उसके बाद फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स के टी एच मॉर्गन है, जिन्होंने ड्रोसोफिला पर अपना स्टडी किया था। टी एच मॉर्गन के बाद आते हैं father of genetic engineering Paul Berg, father of DNA fingerprinting Alex Jeffrey, father of DNA fingerprinting in India Lalji Singh. उसके बाद फादर ऑफ मेडिसिन हिप्पोक्रेट्स है। जो फादर ऑफ मेडिसिन हुए होता है, फादर ऑफ मेडिसिन का ही जब मेडिकल स्टूडेंट्स का एमबीबीएस कंप्लीट हो जाता है तो हिप्पोक्रेट्स का शपथ दिलाया जाता है और इन्हें ही फादर ऑफ मेडिसिन कहा जाता है। और father of plastic surgery surgery Sushruta है, और जो सुश्रुता है वो इंडियन साइंटिस्ट थे जिन्होंने प्लास्टिक सर्जरी दिया था। Father of biology, embryology and zoology Aristotle हैं। Father of botany Theophrastus. Father of modern botany K Bauhin.
बाउहिन है। उसके बाद father of comparative anatomy George Cuvier हैं। उसके बाद फादर ऑफ माइक्रोस्कोपिक एनाटॉमी या father of histology Marcelo Malpighi हैं। फिर father of anatomy Andreas where Vesalius है, वेस, वेस, वेसलियस, एंड्रयूज वेसलियस। उसके बाद father of histology Franciscus Xavier Bichat या बिचाट पढ़ते हैं जिसको। Father of cytology Robert Hooke. Father of Indian cytology professor A K Sharma, very important, सभी लोग जानते हैं फादर ऑफ साइटोलॉजी, लेकिन कोई ध्यान नहीं देता इंडियन साइटोलॉजी के फादर कौन है, ए के शर्मा है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। Father of modern cytology, mother, modern cytology के स्वानसन है। उसके बाद father of taxonomy and nomenclature के कैरलस लिनियस है, जिनका पुराना नाम कार्ल वान लिनियस था। उसके बाद father of modern embryology von Baer हैं। फादर ऑफ माइक्रोस्कोपी या माइक्रोबायोलॉजी या बैक्टीरियोलॉजी के एंटोनी वान लीवेनहाक हैं।
नींद लग रहा है।
Father of immunology Edward Jenner है। Father of endocrinology Thomas Addison है। फादर ऑफ कंडीशंस रिफ्लेक्सेज के I P Pavlov है। Father of ECG, father of ECG Einthoven है। Father of embryology C F Wolff है। Foundation of modern palaeontology Cuvier है। Father of palaeontology
B L D के।
Leonardo da Vinci है। फिर father of Indian green revolution M S Swaminathan है। Father of green revolution Norman E Borlaug है। Father of dermatology gerontology sorry father of gerontology का कोरेन चेस्की है। उसके बाद आते हैं फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल फिजियोलॉजी का गैलन है।
फादर ऑफ बायोकेमिस्ट्री के कार्ल निरनबर्ग हैं। फादर ऑफ एटीपी साइकिल के लिपमैन है। फादर ऑफ कीमेटोथेरेपी या कीमोथेरेपी के पाउल एहलरिच हैं। Father of radiation biology Hermann Joseph Muller हैं। Father of Indian bryology S R Kashyap हैं। Father of Indian palaeontology Birbal Sahni हैं। उसके बाद K C Mehta specialist of plant pathology in India हैं, who discovered black rust of wheat in India. P Maheshwari को वर्ल्ड फेमस ऑफ एम्ब्रियोलॉजी कहा जाता है। Father of modern Indian algology या phycology M O P Iyengar है। उसके बाद father of eugenic eugenics Francis Galton है। Father of ethology Konrad Lorenz है। ये हो चुका है father of eugenic eugenics. And फिर एक बार बोल देते हैं father of ethology Konrad Lorenz है, Konrad Lorenz. Father of antibiotics Alexander Fleming है। Father of tissue culture हर हैबरलैंड्स हैं। Father of blood circulation, father of blood group और बर्ड मैन ऑफ इंडिया, ये सभी हो चुका है। आइए हम इस पे देखते हैं जो फैमिलीज हैं। फैमिली में सबसे बड़ा फैमिली कंपोजिटी है, उसके बाद ऑर्किडेसी है। ऑर्किडेसी मोनोकॉटिलेडन्स है, जबकि कंपोजिटी डाइकॉटिलेडन्स है। फेबेसी थर्ड नंबर का सबसे बड़ा फैमिली है। फोर्थ नंबर का सबसे बड़ा फैमिली रूबिएसी है। फिफ्थ नंबर का सबसे बड़ा फैमिली पोएसी है। पोएसी और Orchidaceae both are monocotyledonous family. Compositae, Fabaceae and Rubiaceae three are या these are dicotyledonous family. उसके बाद काइटिन का यहाँ सूत्र सबको दिख रहा होगा, C twenty two H fifty four N four O twenty one का होल एन, ये काइटिन का जो है फार्मूला है। फिर फास्फोरिक एसिड का फार्मूला जो एग्जाम से पूछता है S three P O four, deoxyribose sugar का C five H ten O four, ribose sugar का C five H ten O five, adenine का C five H five N four, guanine का C five H five N four four O guanine, uracil का C four H four N two O two uracil का है। थायमीन का है C five N six N two O two thymine का है। Cytosine C four H five N two O. इस प्रकार सब इम्पॉर्टेंट साइंटिस्ट का नाम हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट डे कुछ अलग बताया जाएगा। ओके।